सीजनल सब्ज़ी तो सभी को बहुत पसंद आती है, इसलिए मैं कुछ दिनों से पालक और मेथी बहुत ज़्यादा ही बना रही थी। तो घर वालों ने कहा अब तो कुछ अच्छा और डिफरेंट खिला दो, तो बनाना तो कुछ सीज़न का ही था और चटपटा भी बनाने का मन कर रहा था। तो मैंने बनाया ये मटर की nimona वाली सब्ज़ी। इसमें डाल दिया था थोड़े से आलू, जो नहीं भी पसंद करते हैं तो उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। तो ये बहुत ही टेस्टी अमेजिंग एकदम तीखा चटकदार वाला nimona जो मटर से बनाया है, बहुत ही टेस्टी बना था और बहुत ही डिलीशियस बना था। आप लोग भी ये recipe देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए चलते हैं aradhana's desi kitchen में। तो इसके बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है साबुत धनिया एक चम्मच जितना और हाफ चम्मच जितना ये काली मिर्ची है। और यहाँ पे लिया है धनिया पत्ते के डंठल। धनिया पत्ता कम है, डंठल मैंने ज़्यादा लिया है। ये डाल के देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इससे। और यहाँ लिया है सिर्फ दो हरी मिर्ची। अब इन सबको मैं मटर के साथ इसका पेस्ट बना लूँगी। हाफ के जी जितना मटर लिया था, जो छील के ये एक कटोरी हुआ था, इसका वन फोर्थ मैंने साइड में रखा है। ये मैं साबुत डालूँगी और इतना जो कटोरी में लिया है इसका मैं मसाले के साथ पेस्ट बना लूँगी। तो अब मटर को मैं मिक्सी जार में डाल दे रही हूँ पेस्ट बनाने के लिए। साथ ही में जो हमने मसाला निकाला हुआ है उसे भी इसके साथ पीस कर मैं तैयार कर लूँगी। तो बहुत ज़्यादा आप बारीक नहीं पीसिएगा, हल्का दरदरा रहना चाहिए। वो मैं अभी आपको दिखा दूँगी कितना इसे आपको पीसना है। बिल्कुल पतला नहीं करना है, पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही अच्छे से पीस कर तैयार हो जाएगा। तो बिना पानी का ही आप देखिए कुछ इस तरह से ये पीस कर तैयार हो जाएगा। बहुत बारीक नहीं पिसा है और ना ही मैंने इसमें पानी डाला है। तो इस तरह से अब मैं इसे प्लेट में निकाल देती हूँ। इसके साथ हमें कुछ और भी मसाले तैयार करना है, वो भी आप देख लीजिए और कौन-कौन सा हमें मसाला पीस कर तैयार करना है। तो यहाँ लिया हुआ है अदरक और थोड़े से लहसुन, एक इंची अदरक है, छः सात ये, अ, कलियाँ हैं लहसुन के। और साथ में पीस लूँगी मैं एक चम्मच जितना जीरा और हाफ चम्मच जितना ये काली मिर्ची। इन दोनों का भी हम साथ में पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पे लिया हुआ है एक बिग साइज़ का टमाटर, जो इसका भी मैं अलग से पेस्ट बनाऊँगी उसका।
पेस्ट बनाएँगे।
और यहाँ पे है अदरक, लहसुन और जीरा काली मिर्ची का पेस्ट, और ये है टमाटर का पेस्ट जिसमें हम डालेंगे कुछ और मसाले। तो डाल रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच जितना ये लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच जितना ये मीट मसाला। मीट मसाला नहीं है तो आप छोले मसाले भी डाल सकते हैं। साथ ही एक बिग साइज़ का प्याज है जो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अभी कढ़ाई लेंगे और उसमें दो टेबल स्पून जितना ये सरसों का ऑयल डाल दिया है। अच्छे से मैंने इसे गर्म कर लिया है। उसके बाद एक बिग साइज़ का ये आलू है जो इस तरह लंबे लंबे बैजेस में मैंने काट लिए हैं। अभी इन्हें अच्छी तरह से मैं डीप फ्राई कर लूँगी। अगर आलू नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, पर आलू डालने से बच्चे भी इसे पसंद से खाते हैं उन्हें भी बहुत अच्छा लगेगा ये सब्ज़ी। तो इसलिए आलू डालिएगा ज़रूर और सब्ज़ी का स्वाद भी अच्छा आता है। तो आलू फ्राई हो गया है तो मैंने उसे निकाल लिया है साइड में। अब तड़के में मैं डाल रही हूँ हाफ स्पून जितना जीरा, एक साबुत लाल मिर्च और जो एक बिग साइज़ का प्याज था छोटे टुकड़ों में कटा हुआ वो भी डाल के इसे अच्छी तरह से लाल करना है। बिल्कुल लाल होने तक आपको इसे भूनना है। कुछ देखिए इतना लाल हो जाएगा तो अब हम इसमें मसाला डालेंगे। तो सबसे पहले मैं मसाला डाल रही हूँ अदरक, लहसुन, जीरा, काली मिर्ची वाला जो पेस्ट बना के तैयार किया था उसे अच्छे से भून लीजिए एक से दो मिनट जितना। उसके बाद ये भुन जाएगा तो अब हम इसमें हल्दी और नमक डाल देंगे ताकि ये और भी अच्छे से मसाला भूनकर तैयार हो जाए। उसके बाद जब इसे हम एक दो मिनट और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, भूनते हुए हो जाएगा दो तीन मिनट, तो फिर हम इसमें डाल देंगे अपना ये टमाटर वाला पेस्ट जो बना के तैयार किया था। अब टमाटर को भी अच्छे से पका लीजिए, एक मिनट के लिए भून लीजिए ताकि इसका जो कच्चापन है, रॉपन है वो निकल जाए। उसके बाद जो ये मटर का पेस्ट था उसे डाल देंगे। अब उसे भी इसके साथ अच्छे से भूनना है। मटर को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद जो हमारा साबुत जो मटर हमने बचा के रखा था वो भी अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो मसालों को भूनने में आपको 10 से 15 मिनट तो लग ही जाएगा, क्योंकि इसी से इसका अच्छा स्वाद आता है। मसाले और मटर इन दोनों को भूनना बहुत ज़रूरी है। मसाले भी कच्चे हैं और मटर भी कच्चा है, तो कच्चापन निकलने के लिए इसे भूनना बहुत ही ज़रूरी है। और भूनने के साथ साथ इसमें स्वाद भी आए, इसलिए मैं यहाँ पे ये दो बटर के क्यूब्स डाल रही हूँ। आप यहाँ पे दो चम्मच देसी घी भी डाल सकते हैं, डालिएगा ज़रूर, इससे मटर का स्वाद और भी दुगना हो जाएगा। तो अब ये अच्छे से भुन जाएगा घी डालने के बाद। तो उसके बाद हम यहाँ पे आलू डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था। आलू और मसाला ये मटर वाला अच्छे से जब भून के इस तरह से देखिए तैयार हो जाएगा तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी आप एक साथ मत डालिएगा, दो दो बैचेस में डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करते हुए जितना आपको इसे गाढ़ा रखना है। तो फ़िलहाल तो ये ठीक लग रहा है, लेकिन अभी हमें पानी डालने के बाद इसे पाँच से सात मिनट और पकाना है। तो जब ये पकेगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे हाफ कप जितना पानी और डाल दे रही हूँ। और अब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा तो हाफ चम्मच जितना आपको गरम मसाला डाल देना है। गरम मसाला डालने के बाद अब आप इसको ढक के रख दीजिए सात मिनट के लिए। और देखिए अब ये बनकर तैयार है। तो देखिए अच्छी तरह से उबल गया है, सब कुछ अच्छे से मिक्स होकर पक गया है। तो अब हम इसमें अब लास्ट में एक तड़का लगाएंगे।
तो तड़का भी मैंने तेल में ही लगाया था। पिंच ऑफ हींग डाल दीजिए, उसमें हाफ स्पून जितना लाल मिर्ची पाउडर और दो हरी मिर्ची डाल के अच्छे से पका लीजिए और इस तरह से ऊपर सब्जी के डाल दीजिए। ये तड़का लगाइएगा ज़रूर, इससे स्वाद तो आएगा ही और सब्जी में कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो ये यूपी बिहार के स्टाइल का बना हुआ nimona मटर का आपको ज़रूर पसंद आएगा। ट्राई करके एक बार आप ज़रूर देखिएगा। लास्ट में गार्निश कर दीजिए धनिए के पत्ते के साथ। इसे आप सर्व कीजिए लंच या डिनर में रोटी, पराठा या पूरी के साथ, किसी के साथ भी डालिए, सर्व कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये nimona की सब्जी। तो कैसी लगी recipe मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई सजेशन है तो आप ज़रूर दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो आप मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और बेल आइकन को भी हिट करना मत भूलिएगा। recipe पसंद आ रही है तो लाइक करके जाइएगा। अब इसे पाँच मिनट के लिए हम रेस्टिंग टाइम दे देते हैं, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो इसे गर्मा गर्म पूरी, पराठा या राइस किसी के साथ भी आप लंच या डिनर में सर्व कीजिए। बड़े और बच्चे दोनों को ही बहुत ही पसंद आएगा ये तीखा चटपटा सा matar nimona की sabzi। तो कैसी लगी recipe प्लीज़ कमेंट ज़रूर करके जाइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक आप रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। टाटा, बाय।